नमस्कार दोस्तों, आइए मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं एक north facing building plan लेकर आया हूँ, जिस building PLAN का ये जो साइड है, ये जो साइड है इसका लेंथ है ट्वेंटी फीट और ये जो साइड है इसका लेंथ है थर्टी फीट। तो इस building PLAN का जो टोटल एरिया हो गया वो हो गया six hundred square feet. तो इस building PLAN को आप फैमिली के लिए भी बना सकते हैं और आप अगर रेंट पर्पस से कोई building बनाना चाहते हैं तो ये building PLAN बहुत ही अच्छा है। तो इस building PLAN में बाहर की तरफ एक स्टेयर दिया हुआ है और ये 2bhk का building PLAN है। तो आइए इस building PLAN की डिटेल्स में देखते हैं। तो इस building PLAN में एंट्री लेने के लिए यहाँ पर आपको एक डबल फोल्डिंग गेट मिलेगा और गेट, गेट के बाद एक यहाँ पर एक छोटा सा बरामदा मिलेगा जहाँ पर आप इसको आप एक बाइक की पार्किंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद ये जो स्टेप है, इस स्टेप, स्टेप से आप यहाँ पर जा सकते हैं। ये होगा, ये जो स्पेस है ये आप अगर फर्स्ट फ्लोर में जाते हैं तो ये इस स्टेयर का लैंडिंग होगा, ये एक लैंडिंग, ये एक लैंडिंग, और यहाँ से हम इस एरिया में एंट्री ले सकते हैं। तो इस डोर से हम एंट्री लेकर डाइनिंग में जा सकते हैं। ये जो डाइनिंग है इसका डायमेंशन है यहाँ से यहाँ तक है दस फीट और यहाँ से यहाँ तक है तेरह फीट छः इंच, मतलब ये एक अच्छा खासा डाइनिंग है। अगर आप चाहते हैं इस building PLAN में पूजा रूम की ज़रूरत है तो आप यहाँ पर वास्तु के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक पूजा रूम बना सकते हैं, ये आपका मर्जी है। और ये, ये किचन, ये भी वास्तु रूल के अकॉर्डिंग यहाँ पर होना चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पर एक किचन दे रखा हूँ और किचन के बगल में एक बाथरूम है। तो ये जो किचन है, किचन का डायमेंशन है सिक्स फीट, यहाँ से यहाँ तक है सिक्स फीट और ये जो है ये है सिक्स फीट सिक्स इंच। और इसमें जो डोर यूज हुआ है वो है अढ़ाई फीट, मतलब two, two feet six inch का डोर है। और यहाँ पर एक विंडो है, विंडो का डायमेंशन है तीन फीट। और इसके बाद आते हैं बाथरूम में। तो ये एक स्मॉल फैमिली के लिए बाथरूम है, तो ये अगर ज़्यादा बड़ा बाथरूम की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर बाथरूम का जो डायमेंशन है, बाथरूम का डायमेंशन है यहाँ से यहाँ तक है चार फीट और यहाँ से यहाँ तक है छः फीट छः इंच, मतलब साढ़े छः फीट। और यहाँ पर एक डोर विंडो, यहाँ पर डोर है और ये एक विंडो है। तो डोर का जो डायमेंशन है, ये किचन की जो डोर है उसकी, उसकी किचन के डोर और ये डायमेंशन एक ही है, सेम है। और यहाँ पर जो विंडो है, विंडो का डायमेंशन है विंडो का जो डायमेंशन है ये हम एक फीट रखे हैं। और उसके बाद जो बेडरूम वन है, ये बेडरूम वन है, इसका डायमेंशन है यहाँ से यहाँ तक है दस फीट और यहाँ से यहाँ तक है दस फीट। तो इसमें ये अगर ये अगर आप बेडरूम है तो इसमें आप दो विंडो दे सकते हैं, यहाँ पर एक विंडो दे सकते हैं और यहाँ पर एक विंडो दे सकते हैं। तो मैं इधर विंडो नहीं दिया हूँ, इधर एक विंडो दिया है। इस विंडो का जो डायमेंशन है ये है तीन फीट और ये जो डोर है, डोर का भी डायमेंशन है तीन फीट। उसके बाद आते हैं बेडरूम टू में। तो इस बेडरूम टू का डायमेंशन बेडरूम वन की तरह सेम है और इसमें भी एक विंडो और एक डोर है। तो यहाँ इस डोर का डायमेंशन है तीन फीट और इस विंडो का भी डायमेंशन है तीन फीट। और इस building PLAN में बाहर की तरफ एक स्टेयर है। स्टेयर स्टेयर की आप यहाँ से है, यहाँ से स्टार्ट होकर इस तरह से फर्स्ट फ्लोर में जाते हैं और ये है फर्स्ट फ्लोर का लैंडिंग। और अगर आप यहाँ पर एक फर्स्ट फ्लोर का एक प्रोच बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर एक प्रोच बना सकते हैं और उसके बाद फर्स्ट फ्लोर में भी सेम प्लान होगा। तो इस building PLAN बनाने के लिए आपको लगभग खर्चा पड़ेगा दस से बारह लाख, अगर आप अच्छा खासा मटेरियल यूज करना चाहते हैं। और इसका जो वॉल का थिकनेस है, ये जो आउटर वॉल है ये है दस इंच का और जो इंटरनल वॉल है ये है पाँच इंच का। और आप।